सर्वप्रथम तो मैं आज के इस गुरुपर्व के ऊपर तमाम हिंदुस्तान के निवासियों को, विशेष तौर पे कठुआ निवासियों को और विशेष तौर पे अपने सिख बरादरी के जो हमारी संगत है उनको इस पर्व की बहुत बहुत बधाई देता हूँ, मुबारकबाद देता हूँ और वाहिगुरु से यही प्रार्थना करता हूँ कि ये पर्व हम सब के लिए खुशियाँ लेके आए और विशेष तौर इस रियासत जम्मू कश्मीर के लिए अमन, शांति और भाईचारे का माहौल लेके आए। जहाँ तक आपने एक ऐतिहासिक बात जो प्रधानमंत्री साहब ने जो आज ऐतिहासिक फैसला किया है, आप सब जानते हैं प्रधानमंत्री साहब हमेशा ऐतिहासिक कामों के लिए जाने जाते हैं। उनकी विशेषता यही है, पिछले 75 साल में जो कार्य कोई भी सरकारें नहीं कर सकी, आज प्रधानमंत्री साहब ने साहिबजादों के नाम पर एक बाल दिवस, वीर बाल दिवस के नाम पर जो एक आज घोषणा की है कि 26 दिसंबर को ये मनाया जाएगा, ये अपने आप में एक सराहनीय कदम है और पूरे देश नहीं पूरे विश्व के लिए एक मैसेज है। उनकी जो बलिदान आपने देखा होगा, जींदा जागता उदाहरण पूरे विश्व में एक ऐसा उदाहरण है कि जो छोटे बच्चे थे उन्होंने धर्म परिवर्तन ना करते हुए अपना प्राणों की बलिदान देना उन्होंने उचित समझा और लोगों को एक मैसेज दिया। उस मैसेज को आज प्रधानमंत्री साहब ने 75 वर्ष के बाद इस हिंदुस्तान के इतिहास में एक ऐतिहासिक कदम को आगे ले लेकर जाते हुए एक एक अपना विजन को दोहराया है और लोगों को एक प्रेरणा के स्तोत्र में बांधने का प्रयास किया है। मैं माननीय प्रधानमंत्री साहब का बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूं और तमाम अपने सिख समाज के लोगों को बहुत बहुत इस शुभ पर्व पर बहुत बहुत बधाई देता हूं।
राजीव जी, आपको क्या लगता है कि इससे पहले भी काफ़ी सारी सरकारें रही, सत्तर साल तक सरकारें रही, ऐसा बलिदान एक इतिहास में कहीं भी देखने को नहीं मिलता है, लेकिन जिस तरीके से आज प्रधानमंत्री ने ये फैसला लिया है, इसे आप किस तरीके से देख?
देखिए, प्रधानमंत्री साहब, मैंने आपको पहले कहा कि प्रधानमंत्री साहब हमेशा ऐतिहासिक काम करते हैं। प्रधानमंत्री साहब को हर समाज, हर वर्ग का चिंता रहती है और डीप स्टडी है उनकी और हर समाज के लिए वो चिंता में रहते हैं। जो कार्य किसी ने भी किए हैं, आपने देखा होगा पिछले सात वर्ष में जिन जिन महापुरुषों ने इस देश को खड़ा करने के लिए, इस देश को आज़ाद करने के लिए जो भी अपनी बलिदान, अपनी कुर्बानी जो भी उन्होंने दी, उस कुर्बानी को याद करते हुए किसी न किसी रूप में मनाने का प्रयास किया है, किसी न किसी संदर्भ में अपना मैसेज एक समाज को देने की कोशिश हमेशा प्रधानमंत्री साहब की रहती है। आज ये ये जो निर्णय प्रधानमंत्री साहब ने लिया है, जो देश को एक एक तोहफा दिया है विशेष तौर सिख समाज के लोगों को, उनकी जो साहबजादों की जो जो कुर्बानी थी, वो कुर्बानी का एक बहुत बड़ा मैसेज था, वो एक मिसिंग लिंक था। कुर्बानी थी, वो कुर्बानी का एक बहुत बड़ा मैसेज था, वो एक मिसिंग लिंक था हमारे समाज में, उस लिंक को जोड़ने का प्रयास प्रधानमंत्री साहब ने।